नमस्कार, Bihar के डिजिटल मीडिया का जनक Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में Nitish कुमार जी की सत्ता समय समय पर डोलते हुए दिखती है। चुनाव के बाद से ही Nitish कुमार जी इस सरकार में असहज महसूस कर रहे हैं। इसके बावजूद मुख्यमंत्री के पद पर बैठे हुए हैं, जिम्मेदार व्यक्ति की तरह सरकार को चला रहे हैं। लगातार दावा करते हैं कि जीरो टॉलरेंस की हमारी नीति है और हम भ्रष्टाचार हो, अपराध हो, सब पर जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाते हैं और एक बेहतर सरकार चलाने का प्रयास करते हैं। और Nitish कुमार जी मुस्कुराते हुए हमेशा कहते हैं कि हम विपक्ष के बयानबाजी में नहीं पड़ते हैं, हमारा तो एक ही काम है कि विकास करना, हम विकास करते रहते हैं, सतत विकास करते रहते हैं। लेकिन समय-समय पर Nitish कुमार जी पर राजनीतिक रूप से जो है संकट भी आ जाता है। लेकिन इस बार संकट शराबबंदी ने ले आई है। आपको बता दें कि Bihar में शराबबंदी लागू है। Nitish कुमार जी का ड्रीम प्रोजेक्ट शराबबंदी है और इसको लेकर के Nitish कुमार जी ने पहले कड़े कानून बनाए थे, बाद में उस कानून में कुछ जो है, जो है आपको ढिलाई भी की गई, उस कानून को थोड़ा सा कम किया गया, सज़ा को थोड़ा कम किया गया। पहले हत्या के माफिक जो है आपको शराब रखने, सेवन, भंडारण, इस सब पर मुकदमा होता था, लेकिन अब जो है उस शराबबंदी कानून में जो सख्ती थी उसमें थोड़ी कमी लाई गई है। लेकिन आपको बता दें कि Bihar में दिवाली के दिन, दिवाली जैसे पर्व, रोशनी का पर्व, और उसी दिन कई लोगों के आंखों की रोशनी चली जाए, कई घरों के चिराग बुझ जाए, यह बहुत ही ज़्यादा पीड़ादायक होता है। पीड़ादायक खबर थी और इसके बाद Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार जी ने इस पूरे प्रकरण में संज्ञान भी लिया है। आपको बता दें कि विपक्ष लगातार शराबबंदी कानून को लेकर के सवाल खड़े करते रहे हैं और इसके साथ जहरीली शराब से अब जो है मरने वालों की संख्या अब तक गोपालगंज और अगर पश्चिम चंपारण की बात करें तो गोपालगंज में अब तक जहरीली शराब से मरने वालों की जो संख्या है 18 के आसपास पहुंच गई है। वहीं जो पश्चिम चंपारण है वहां पर 16 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। तो ऐसे में Nitish कुमार जी ने एक बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि Nitish कुमार जी ने छठ के बाद एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है शराबबंदी की समीक्षा करने के लिए। एक बड़े लेवल की मीटिंग बुलाई है। 16 नवंबर को ये मीटिंग आयोजित होना है, जिसमें Bihar सरकार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार जी रहेंगे, Bihar सरकार के मद्य निषेध विभाग के मंत्री सुनील कुमार रहेंगे, साथ ही साथ तमाम आला अधिकारी मौजूद रहेंगे। इससे पहले Nitish कुमार जी ने एक बड़ा जो है संदेश दिया है। Nitish कुमार जी ने सीधे तौर पे कहा है कि शराबबंदी कानून को लेकर के मद्य निषेध विभाग और पुलिस विभाग जो है हर दो दिन पर जो है बैठक आयोजित करे। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि जितने भी सरकारी जगह हैं, सरकारी कार्यालय हैं, स्कूल हैं, वहाँ पर दहेज बंदी, शराबबंदी के लिए जो है नारे लिखे जाएं, वहाँ पेंटिंग बनाए जाएं, यानी कि एक जन जागरूकता अभियान जो है बड़े स्तर पर फिर से जो है प्रचारित करने की ज़रूरत है। शराबबंदी के फ़ायदों को गिनाने की ज़रूरत है, लोगों को और अधिक जागरूक करने की ज़रूरत है, ऐसा Bihar के मुखिया Nitish कुमार जी मानते हैं। यानी कि Nitish कुमार जी ने छठ के बाद इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है 16 नवंबर को, उसमें शराबबंदी से जुड़े हुए तमाम प्रकरण, तमाम मामले, तमाम कानून सब की एक बार फिर से समीक्षा की जानी है, विस्तृत समीक्षा की जानी है। इसके बाद ही जो है खुल करके तमाम रिपोर्ट सामने आ पाएगा। Nitish कुमार जी क्या कुछ फैसला लेते हैं, इसके लिए 16 नवंबर को इनका इंतजार करना होगा। लेकिन जो Bharat Live के साथ जो भी अपडेट होगा Bharat Live की टीम सबसे पहले आप तक पहुंचाएगी। इसके लिए जरूरत है कि Bharat Live की खबरों को यूं ही देखते रहें, शेयर करते रहें और हमारा मनोबल बढ़ाते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।